हेलो गाइस, कैसे आप Jogendra Pal चैनल में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे हिंदुस्तान की असलियत की। हिंदुस्तान की असलियत की बात करने वाले हैं। देखिए, ग्रामीण क्षेत्र में जो गरीब व्यक्ति रहते हैं उन्हें साहूकार, महाजन, मारवाड़ी से किन्हीं ज़रूरी कामों के लिए ऋण लेना पड़ता है, जैसे मकान बनाना, बेटी की शादी करना, बेटी की शादी करना या अचानक किसी बीमारी में। किसी आफत या बीमारी में। और यह बात पूरे हिंदुस्तान में लागू होती है। ब्याज को ब्याज को हर छः महीने बाद सूद में जोड़ दिया जाता है, मूलधन में मूलधन में जोड़ दिया जाता है और फिर कर्ज के ऊपर कर्ज बढ़ता चला जाता है। वह कैसे?
इधर देखते हैं, माना किसी ने दस हज़ार रुपये लिए। और पाँच रुपये सैकड़ा महीने का ब्याज, तो ये बन जाते हैं दस हज़ार गुणा पाँच गुणा एक महीने के बटे सौ बराबर सौ पंजे पाँच सौ, पाँच सौ रुपये महीना। छः महीने के रुपये बराबर पाँच सौ गुणा छः बराबर तीन हज़ार। अब यदि यहाँ पर नहीं चुकता कर पाए तो दस हज़ार प्लस तीन हज़ार बराबर तेरह हज़ार रुपये हो गए छः महीने बाद। फिर तेरह हज़ार रुपये का पाँच रुपये सैकड़ा छः महीने का, तो तेरह हज़ार गुणा पाँच गुणा छः बटे सौ, तेरह पंजे पैंसठ बराबर छः सौ पचास, तेरह पंजे पैंसठ बराबर छः सौ पचास गुणा छः बराबर ये हो गए सैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, उनतालीस सौ, छः छः छत्तीस और पाँच छः तीस, उनतालीस सौ, उनतालीस सौ रुपये ब्याज के हो गए छः महीने के। तो तेरह हज़ार प्लस उनतालीस सौ बराबर सौ कम सत्रह हज़ार यानी सोलह हज़ार नौ सौ, सोलह हज़ार नौ सौ। तो इस प्रकार से ये ब्याज छः रुपये सैकड़ा, सात रुपये सैकड़ा, आठ रुपये सैकड़ा और दस रुपये सैकड़ा चलता है। तो कर्ज के बाद कर्ज और कर्ज के बाद कर्ज और फिर कर्ज के बाद कर्ज, इस प्रकार से ये बढ़ता चला जाता है। अगर आप नहीं दे सकते तो फिर या तो आपको आत्महत्या करनी पड़ेगी या फिर आप जो भी है वो करते हैं। तो इस प्रकार से ये बात जो है पूरे हिंदुस्तान में लागू होती है और ये धड़ल्ले से इस प्रकार का ब्याज चलता है। तो इस प्रकार के ब्याज से आप सावधान रहिए, इस प्रकार से आप ऋण ना लें, ज़रूरत चाहे कितनी भी ज़्यादा हो, इस प्रकार से आप किसी भी प्रकार का ऋण ना लें। लेकिन लेना भी पड़ता है, कई बार ऐसी मजबूरियाँ, ऐसे हालात, ऐसी स्थितियाँ, परिस्थितियाँ हो जाती हैं तो हमें ऋण लेना पड़ता है। तो फिर भी इस प्रकार के ऋण से बचने की कोशिश करें। तो ये हिंदुस्तान का, हमारे हिंदुस्तान का काला सच है और ये लगभग सभी जगह इस प्रकार की बात लागू होती है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ कि कर्ज का जो बोझ है काश्तकार के ऊपर, छोटे किसान के ऊपर या फिर गरीब मजदूर तबके के आदमी के ऊपर बढ़ता चला जाता है, जिससे वह उभर नहीं पाता, रिवाइव नहीं हो पाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। जो चीज़ मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जहाँ मैं फोकस कर रहा हूँ, उस चीज़ को आप समझने की कोशिश करिए और इससे बचने की और सुधरने की आप लोग बिना वजह के कहीं से भी कोई भी पैसा ना लें। ये जो छः रुपये सैकड़ा, सात रुपये सैकड़ा, आठ रुपये सैकड़ा, नौ दस रुपये सैकड़ा, कहीं कहीं तो बीस बीस रुपये सैकड़ा भी महीने का लगा लेते हैं। तो ये ब्याज जो है आदमी को रिवाइव नहीं होने देता है। तो इसे समझिए, यही बात सच है और आप जो है इससे बचने की कोशिश करिए। ये देखते रहिए, जैसे एक एग्जाम्पल मैंने दिया है दस हज़ार रुपये का कि एक आदमी ने पाँच रुपये सैकड़ा लिए ब्याज के, तो छः महीने के पाँच सौ रुपये के हिसाब से तीन हज़ार रुपये हो गए। फिर तीन हज़ार रुपये मूलधन में जोड़ दिए गए दस हज़ार में, तो तेरह हज़ार हो गए। फिर तेरह हज़ार पर ब्याज चालू हो गया पाँच रुपये सैकड़ा। तो इस प्रकार देख सकते हैं कि छः सौ पचास रुपये महीना चालू हो गया और छः रुपये छः महीने के बन गए उनतालीस सौ रुपये। तो उनतालीस सौ फिर तेरह हज़ार में जोड़ दिए जाएँगे तो सोलह हज़ार नौ सौ रुपये एक साल के बन जाएँगे। फिर सोलह हज़ार अगर नहीं दिए तो सोलह हज़ार नौ सौ पर ब्याज चालू हो जाएगा। फिर जो मूल जो ब्याज बनेगा वो सोलह हज़ार नौ सौ में जुड़ जाएगा, फिर वो मूलधन बन जाएगा। इस प्रकार से आदमी मारा जाता है, गरीब व्यक्ति। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी।
अगली किसी वीडियो में अगर कुछ इसके बारे में ज़्यादा समझना है तो कमेंट ज़रूर करिए, शेयर करिए, मैं मैं इसको चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। किसी वीडियो में फिर मिलता हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद, टेक केयर, बाय बाय।